नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का super coaching IAS by testbook में। दोस्तों, जंग जंग वैसे तो जमीन पर, आसमान में और पानी में अब तीनों जगह लड़ी जाती है, पर जंग का एक बहुत बड़ा थिएटर होता है आपका, मेरा, हम सभी का दिमाग, और इसे कहते हैं साइकोलॉजिकल वॉरफेयर। ये कोई नई बात नहीं है। अगर आप रामायण की बात करें तो रामायण के वक्त में भी इंद्रजीत, जो कि रावण का बेटा था, वो इसी में माहिर था, साइकोलॉजिकल वॉरफेयर। वो इस प्रकार से सामने वाले के समक्ष भ्रम पैदा करता था कि वो डिमोरलाइज होके खुद अस्त्र फेंक के, शस्त्र फेंक कर हार मान जाता था। तो कुछ वैसा ही साइकोलॉजिकल वॉरफेयर रचने में british media बहुत माहिर है। इससे पहले भी british media ने कहा है कि vladimir putin मर चुके हैं। सीआईए ने कहा, एम आई सिक्स ने कहा कि vladimir putin मर चुके हैं। इसके बाद कहा vladimir putin को कैंसर हो गया है, और ये सारी बातें सामने रखी गई हैं। और अब उसी दावे के साथ british media कह रहा है कि putin russia छोड़ के भागने वाले हैं क्योंकि russia में कू होने वाला है, और अगर ये कू हुआ तो एक ऑपरेशन है जिसका नाम है operation Noah's Ark. Noah's Ark एक, अगर आप अब्राहमिक रिलीजन्स देखें, फिर वो इस्लाम हो, क्रिश्चियनिटी हो, जुदाइज्म हो, उसमें वर्णन है Noah's Ark का। नोआ क्या है बेसिकली, जब कहा जाता है उन, उन इन धर्मों में तो कहा जाता है एक बाढ़ आता है, दुनिया खत्म होने वाली होती है, लेकिन ईश्वर नोआ को वरदान देते हैं कि जाओ तुम्हें एक जहाज दे देता हूं मैं, ये जहाज कभी डूबेगा नहीं। तो नोआ क्या करता है, इस जहाज में एक फ्लोर में सारे जंगली जानवर भर देता है, दूसरे में इंसानों को रखता है और तीसरे में पक्षियों को रखता है, और इसी का अलग-अलग कंटेक्स्ट अलग-अलग धर्मों में आपको देखने मिलेगा। और इस तरीके से वो जहाज आखिरकार जब बाढ़ के बाद वापस से वही पूरी दुनिया को वापस वहां पर वही जहाज से निकले हुए लोग इसको वापस से बसाते हैं। तो बेसिकली बाढ़ से बचने का एक तरीका था, वाहन था आर्क, वो जहाज जो कि नोआ का था। तो vladimir putin का भी एक वैसे ही operation Noah's Ark उसने बना लिया है, जिसके अंतर्गत जब putin के खिलाफ कू होगा, विद्रोह होगा, तो putin कहीं ना कहीं साउथ america भाग जाएंगे। और ये british media का दावा है। आप देख सकते हैं इसको टाइम्स ग्रुप से लेके डेली स्टार से लेके अलग-अलग न्यूज़पेपर्स इसकी बात कर रहे हैं। तो न्यूज़ में क्या है दोस्तों, putin का जो एनुअल प्रेस कॉन्फ्रेंस है वो कैंसिल हो गया है। और ये एनुअल प्रेस कॉन्फ्रेंस होता था जिसमें होता यूं था कि मीडिया के बड़े-बड़े रिपोर्टर्स आते थे, vladimir putin से सवाल पूछते थे। वैसे वेस्टर्न मीडिया का कहें तो ये वैसे भी ऑर्केस्ट्रेटेड होता है, कुछ ही प्रेस टोटली सरकार के द्वारा कंट्रोल्ड है, तो जो सवालों को की अनुमति दी जाती है वही सवाल पूछने भी दिया जाता है। तो खैर ये putin किया करते थे, इसको कैंसिल कर दिया गया है। वैसे ही एक क्यू एंड ए सेशन रखते थे हर साल, जिसमें आम जनमानस आके उनसे सवाल पूछते थे और करीबन चार घंटा ये सेशन चलता था। ये सभी के सभी अगर आप देखें तो ब्रॉडकास्ट किया जाता था इनको लाइव, जो russia की स्टेट टेलीविजन है वो लाइव ब्रॉडकास्ट करती थी और इस तरीके से क्रेमलिन पोर्ट्रे करता था कि putin एक all powerful father of the nation figure है। लेकिन अब इसको कैंसिल कर दिया गया है, कोई रीजन भी नहीं बताई गई है और कहीं ना कहीं कहा जा रहा है कि जो रशियंस हैं उनमें काफी अनीज है। कारण क्या है कि putin ने जो डिसीजन लिया है यूक्रेन इन्वेजन का और रशियंस इतने ज्यादा संख्या में मरे भी हैं, जो नुकसान भी हुआ है, सोचा गया था जिस आसानी से russia यूक्रेन पर जीत पा जाएगा वो हो नहीं रहा है। तो उसके बाद रशियंस में भी काफी ज्यादा putin के खिलाफ आक्रोश है और उसी को ध्यान में रखते हुए वेस्टर्न मीडिया का ऐसा कहना है कि putin ने इस साल प्रेस कॉन्फ्रेंस और क्यू एंड ए सेशन दोनों को ही कैंसिल कर दिया है। और यहाँ पे जो western media rather British media है, ये दो पॉलिटिकल एनालिस्ट को बार-बार इन्वोक कर रही है। पहली है एकाटीना, एकाटरीना शुलमन। एकाटरीना शुलमन ये महिला है जिनकी तस्वीर आप यहाँ पर देख रहे हैं। ये रशियन पॉलिटिकल साइंटिस्ट है और उन्होंने इस एनुअल प्रेस कॉन्फ्रेंस और लोगों के साथ जो कॉन्वर्सेशन है इसके कैंसलेशन पर कहा ये बड़ा, बड़ा ही सस्पिशियस लग रहा है, ऐसा होना नहीं चाहिए। वहीं अब्बास गैलीमोव, ये जो व्यक्ति आप यहां पर देख रहे हैं अब्बास गैलियमोव, तो ये जो आप यहां पर देख रहे हैं इनकी अगर मैं बात करूं तो इन्होंने काफी कुछ कहा है। इन्होंने कहा है कि देखिए ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस होता है, जो लोगों से बातचीत होती है, ये इवेंट्स बड़े इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि इससे लोगों के मन में एक स्टेबिलिटी आती है कि Vladimir Putin is still calling shots, वो आज भी जिम्मेदार हैं, आज भी वो फैसला ले रहे हैं, वो आज भी ऑल पावरफुल हैं। लेकिन उनका कहना है, गैलियमोव का ही कहना है कि लोग अभी डेस्परेट हो गए हैं। कारण क्या है, रशियन आर्मी ने यूक्रेन में काफी फेलियर्स का स्वाद चखा है और इसी को ध्यान में रखते हुए क्रेमलिन अब सेफ हेवन तैयार कर रहा है putin के लिए। russia ने ह्यूमिलिएटिंग डिफीट सफर की है और हो सकता है russia में putin के खिलाफ तख्ता पलट हो जाए और उनको देश भी छोड़ना पड़े। तो putin की जो साइड की जो टीम है, एंटोराज जो putin की है, वो पूरी की पूरी तैयारी कर रही है। अगर वो जंग हारेंगे, उनको पावर से निकाल दिया जाएगा, उनके खिलाफ कू हो जाएगा, तो वो कहां भागेंगे। तो इसी में आया है operation Noah's Ark. तो ये पूरा जो आपके सामने षड्यंत्र Operation Noah's Ark आपको सुनने मिल रहा है british media में, उसके रचयिता अब्बास गैलियामोव ही हैं। तो अब्बास गैलियामोव ने कहा है कि देखिए इनिशियली तो putin का जो इवैक्यूएशन प्लान था वो चाइना का था, लेकिन बाद में इसको अबैंडन कर दिया गया। कारण क्या है कि जो चाइनीज हैं उनके साथ कोऑपरेशन के चांसेस बहुत कम हैं, क्योंकि जो चाइनीज हैं वो लूजर्स को पसंद नहीं करते, उनसे घृणा करते हैं। तो putin हार के चाइना जाएंगे तो चाइना उनके सपोर्ट में नहीं रहने वाला। पर दोस्तों यहाँ पे बहुत जरूरी है, अब्बास गैलियामोव जो रचयिता हैं ये सारे के सारे कहानी के, ये हैं कौन?
कोई हल्के फुल्के व्यक्ति तो है नहीं। तो एकाटरीना शुलमैन भी क्या एक रशियन पॉलिटिकल साइंटिस्ट हैं, लेकिन अब्बास गैलियमोव अगर आप देखें तो ये putin के फॉर्मर स्पीच राइटर हैं, यानी putin के काफी खासम खास रह चुके हैं एक टाइम में, लेकिन आज के टाइम में बहुत ही वेहेमेंट क्रिटिक हैं putin के भी और करंट स्टेट ऑफ russia के भी। तो गैलियमोव और कुछ कह रहे हैं। तो चाइना में सबसे पहले तो चाइना में उनको शरण मिलने की चांस कम है, तो यहीं से आया है अर्जेंटीना और वेनेजुएला, जो कि आप अगर देखें तो ऑप्शंस हैं इस वक्त putin के दिमाग में जहां पर putin जाके बसेंगे in case of any coup, अगर russia में देखने मिला तो। तो इसी में जो putin के अलाई हैं इगोर सिचिन, उनको चार्ज दिया गया है। इगोर सिचिन हैं कौन? तो आपको बता देता हूं, ये रॉसनेफ्ट जो कि Russian owned state oil oil company है उसके फॉर्मर हेड हैं, और हालांकि आज उन्होंने रिजाइन कर दिया, अभी उन्होंने रिजाइन कर दिया है अपने रॉसनेफ्ट के पोस्ट से। तो इसके पीछे भी अब्बास गैलियमोव जानते हैं क्या कहते हैं? वो कहते हैं कि इसलिए रिजाइन किया है ताकि इगोर सिचिन फुल टाइम इसी पर काम कर सके कि कैसे putin एंड उनके खासम खास लोगों को इवैक्यूएट करवाना है russia से और नए जगह पे बसाना है। तो वो प्लान बनाने के लिए इगोर सिचिन को फुल टाइम जॉब दिया गया है कि आप यही प्लान बनाएंगे। तो इगोर सिचिन को ही ये चार्ज दिया गया है एंड इस वक्त वो वेनेजुएला पे स्पेशल फोकस कर रहे हैं कि वेनेजुएला में ही putin को बसाया जाएगा अंडर operation Noah's Ark. तो रशियन ऑफिशियल्स, ऐसे भी न्यूज आ रहे हैं, वेस्टर्न मीडिया का कहना है कि रशियन ऑफिशियल्स वेनेजुएला के मार्गरीटा आइलैंड में आइलैंड में प्रॉपर्टी भी खरीदना शुरू कर दिए हैं, so that in case of कुछ ऐसा हो, putin के खिलाफ कू हो, तो वहां पर putin एंड उनके पूरी टीम को बसाया जाया जा सके एंड वहां पे एक्सट्रेडिशन से vladimir putin सेफ रहेंगे। पर दोस्तों ये क्या ये propaganda हो सकता है? तो इकैटरीन इकैटेर अगर आप मैं बात करूं यहाँ पे इकैटरीना शुलमैन की, जो कि ये रही महिला जिनकी आप तस्वीर में देख रहे हैं, तो इकैटरीना शुलमैन अगर आप देखें तो 15 अप्रैल 2022 को रशियन जस्टिस मिनिस्ट्री ने इनको फॉरेन एजेंट्स लिस्ट में डाल के रखा है। इसका मतलब यह हुआ कि शुलमैन वापस russia नहीं रिटर्न कर सकती एंड ये पब्लिक अपीयरेंस russia में नहीं दे सकती एंड इनकी टीचिंग्स भी प्रैक्टिकली इम्पॉसिबल है किसी को पहुंचाना। तो यानी कि ये बहुत ही अच्छी इफेक्टिव कॉन्ड्यूट है जिसके द्वारा मिस इन्फॉर्मेशन स्प्रेड किया जाया जा सके, क्योंकि ये क्लियरली एंटी रशियन स्टेट है, तो इनका जो व्यू पॉइंट है वो कहीं ना कहीं आप अगर देखें तो वेस्टर्न व्यू पॉइंट के साथ काफी अच्छे से सिमेट्रिक है। तो कहीं ना कहीं लग रहा है russia यहाँ पे, russia के खिलाफ वेस्टर्न कंट्रीज यहाँ पे सिलेक्टिव हो रहे हैं, उन्हीं लोगों को मौका दिया जा रहा है जो russia के खिलाफ जहर उगलेंगे। वैसे ही अब्बास गैलियमोव भी हैं जो कि काफी वेहेमेंट क्रिटिक हैं करंट putin रिजीम के। तो ये सारे व्यक्ति ऑलरेडी फेमस हैं russia एंड putin के खिलाफ कहीं ना कहीं इस प्रकार की बातों को रखने के लिए, जो कि इस टाइम में, वॉरफेयर के टाइम में, साइकोलॉजिकल वॉरफेयर का एक टूल की तरह ये काम आ सकते हैं। और वैसे भी अगर हम बात करें ना तो western media, specially British media, आप देख सकते हैं क्या क्या न्यूज में था। putin को कैंसर हो गया है, डॉक्टर से अब वो 24 घंटे घिरे रहते हैं, यहाँ तक कि ट्रीटमेंट चल रही है, मीटिंग्स में ब्रेक ले लेते हैं, लंबे देर तक बोल नहीं पाते, ऐसा एम आई सिक्स के bitish स्पाई का कहना था। वैसे ही देखिए एम आई सिक्स चीफ क्या क्लेम करते हैं, vladimir putin तो मर चुके हैं, उनका बॉडी डबल उनके जगह काम कर रहा है। तो इस प्रकार की बातें british media ऑलरेडी कर चुकी हैं पास्ट में, लेकिन अभी भी ये इस प्रकार का propaganda फैला रहे हैं। Operation Noah's Ark तैयार है। अब हो भी सकता है ये सच बोले, लेकिन वो तो वक्त ही बताएगा। लेकिन इनका जो पास्ट है, जो इन्होंने अपनी क्रेडिबिलिटी लूज की है, उसके बाद ऐसा लगता है मानो जैसे ये भी एक प्रकार का propaganda है और ये भी उसी इंद्रजीत की तरह कहीं ना कहीं साइकोलॉजिकल वॉरफेयर का हिस्सा है, जिसके द्वारा रशियन फोर्सेस जो आखिरी ब्लो इस वक्त यूक्रेन को देना जा रहे हैं, कहीं ना कहीं वो पीछे हट जाएं और कहीं ना कहीं वो डिमोरलाइज हो जाएं। दोस्तों आज की क्लास पसंद आई होगी तो लाइक जरूर कीजिएगा। ये टेलीग्राम चैनल है जहां पर आप जुड़ सकते हैं, जहां से आप पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। इसके सिवा आप जरूर जुड़ें सुपर कोचिंग में, क्योंकि सुपर सिलेक्शन सेल चल रहा है। एक साल के साथ चार महीने की सब्सक्रिप्शन फ्री मिल रही है और जो कीमत है केवल तेईस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए है। सोलह महीने की सब्सक्रिप्शन तेईस हजार नौ सौ निन्यानवे में। ये तब है जब आप coupon code K I N J A L यानी kinjal का इस्तेमाल करते हैं, जिससे आपको मिलता है मैक्सिमम डिस्काउंट। मैक्सिमम डिस्काउंट यकीन मानिए इसी से मिलेगा, तो आप निश्चिंत होकर ये कूपन कोड इस्तेमाल करें। और इतना ही नहीं, वन स्टॉप सोल्यूशन है। इस सब्सक्रिप्शन में आपको GS course, optional course, subject course, CSAT का course, daily live class, mock test, practice question, super teachers के बनाया द्वारा बनाया गया कोर्स जो कि आपको लाखों में ऑफलाइन में मिलता है, वो सब मिल रहा है केवल तेईस नौ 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 यानी चौबीस हजार से भी कम दाम पर, जब आप coupon code Kinjal K I N J A L का इस्तेमाल करते हैं। इसके सिवा मंडे टू फ्राइडे सवा नौ बजे क्लास है, साढ़े तीन बजे मास्टर क्लास है और हमारी डेली लाइव क्लासेस भी चैनल पे होती है। तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, जल्दी से जाएं, जाके बेल आइकन दबाएं।